हेलो स्टूडेंट्स, मैं हूं शिखा और आज मैं आपके लिए लेके आई हूं ट्रिग्नो का एक और क्वेश्चन जो कि मैथ के स्टैंडर्ड सैम्पल पेपर का पार्ट है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस क्वेश्चन को। आपको one plus sine square alpha is equal to three sine alpha दिया हुआ है और इसका आंसर कॉट अल्फ़ा में निकालना है। हम क्या करेंगे, one plus sine square alpha equal to three sine alpha cos alpha, इस पूरी टर्म को कॉट में ही चेंज कर लेंगे। उसके लिए मैं वन की जगह आइडेंटिटी यूज़ करती हूँ साइन कॉस वाली, तो cos square plus sine square alpha plus sine square alpha equal to three sine alpha cos alpha. यहाँ से आपके पास में आ जाएगा cos square alpha plus two sine square alpha equal to three sine alpha cos alpha. क्योंकि सारा ही स्क्वायर की फॉर्म में है तो कॉट का फॉर्मूला कॉस अपॉन साइन होता है, तो हर एक टर्म को हम साइन स्क्वायर के साथ डिवाइड कर लेंगे। इसमें थोड़ा सा आपको ध्यान रखना है, अगर आंसर टेन में निकालना है तो कॉस से डिवाइड करना पड़ेगा, अगर कॉट में निकालना है तो साइन से डिवाइड करना पड़ेगा। अब यहाँ पर भी मैं साइन स्क्वायर से करूँगी, लेकिन यहाँ पे सेपरेट करके लिख लूँगी सो that आपको थोड़ा ईजी हो जाए विजिबल करना। यहाँ से आपके पास में बन गया है cot square alpha plus two is equal to three cot alpha. So cot square alpha plus two equal to three cot alpha. तो इक्वेशन आपकी तैयार है, cot square alpha minus three cot alpha plus two. Middle term split method लगा लेते हैं, तो cot square alpha minus two cot alpha minus cot alpha plus two equal to zero. Factor बना लीजिए, आई होप ये सबको आते ही होंगे फैक्टर बनाने, कैसे कॉमन निकाल के हम इसको आराम से वैल्यूज़ निकाल सकते हैं। पॉलिनोमियल में भी आपने ये काम किए हुए हैं। तो यहाँ से एक फैक्टर बन गया कॉट अल्फ़ा माइनस टू और दूसरा बन गया कॉट अल्फ़ा माइनस वन। तो यहाँ से कॉट की दो वैल्यूज़ आ गई हैं आपके पास में, एक वन और एक टू, और यही हमारा आंसर है। So option C is the correct answer, जिसमें वन एंड टू दिया हुआ है। Thank you students.